ये देखिए गाइस, यम्मी टेस्टी हमारा लहसुन का पाउडर, जो कि आप घर में ईज़िली बना सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और ये मार्केट मार्केट में लेने जाइए तो बहुत ज़्यादा महंगा मिलता है और बहुत सारे केमिकल पड़े हुए मिलता है। तो चलिए आप बनाते हैं हम घर में मार्केट स्टाइल लहसुन का पाउडर। तो देख सकते हैं इस तरह की हमने गांठें ले ली हैं, छः से सात गांठें ले ली हैं जिनको तोड़ लिया है अच्छे से। और देखिए इनको छीलने की भी ज़रूरत नहीं है, आराम से ऐसे ही पीस, ऐसे ही हमें बनाना है। तो ये देखिए इस तरह से हमने अलग कर दिया। जो ऊपर के छिलके थे जो निकल रहे थे अपने आप, वो तो हमने हटा दिए हैं, बट हमने इनकी कलियों को छीला नहीं है। तो इस तरह से देखिए हम ग्राइंडर में डालकर दरदरा ग्राइंड कर लेंगे, यानी कोर्सली पीस लेंगे। तो ये देखिए पिस गया है कोर्सली। तो देखिए हम आज प्लेट पर नहीं, किसी प्लेट में नहीं हम चिपकाएंगे या थाली में नहीं इसे फैलाएंगे, क्योंकि थाली प्लेट पर चिपकाने से ये लहसुन थोड़ा सा चिपचिपा ज़्यादा होता है, तो ये थाली और प्लेट में अच्छे से चिपक जाता है, जो कि निकालने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो इसको हम एक इस तरह से प्लास्टिक सीट ले लेंगे, इस प्लास्टिक सीट पर बिल्कुल पतला पतला फैलाएंगे। और देखिए हम नाइट में ये वीडियो शूट कर रहे हैं, तो इसीलिए हम इसको फ़ैन में रख देंगे। और मॉर्निंग में देखिए फ़ैन में रखने से अगर सूख जाता है हमारा अच्छे से तो फिर धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है, मगर अगर थोड़ा सा भी नम रह जाता है तो आप थोड़ा सा धूप दिखा दें। तो ये देखिए गाइस हमारा बिल्कुल सूख चुका है। थोड़ी सी हमने लगभग एक घंटे के करीब हमने धूप में रख दिया था, जिससे कि थोड़ा जो अगर थोड़ी बहुत नम नमी है इसके अंदर वो भी सूख जाए। तो ये बिल्कुल सूख चुका है, बिल्कुल पाउडर बन गया है। तो इसको हम फिर से अपना ग्राइंड कर लेंगे उसी तरह से, मगर याद रहे ग्राइंडर बिल्कुल सूखा होना चाहिए। अगर आपका ग्राइंडर सूखा नहीं है तो आप इसको धूप थोड़ी सी दिखा लें, वरना इसे पोंछ लें अच्छे से, सूख जाए, गीला बिल्कुल ना हो, ठीक है। तो इसी तरह से देखिए हम हम इसको ग्राइंड कर लेंगे। तो ये देख सकते हैं। एक बात और गाइस, प्लास्टिक सीट पर फैलाना सबसे बेस्ट होता है। ये देखिए हमको छुटाना भी नहीं पड़ा, आराम से निकल गया। तो चलिए इसको हम करते हैं ग्राइंड। तो ये देखिए हमने इसको बारीक ग्राइंड कर लिया है, तो अच्छे से पाउडर बन करके तैयार है। अब इसको हम छान लेंगे। तो ये देखिए हमने आटा छानने वाली चलनी ले ली है। देखिए आप अगर ज़्यादा बनाते हैं तो आ, तो चलनी में आटा नहीं होना चाहिए, छन्नी में आटा नहीं होना चाहिए, अच्छे से साफ़ छन्नी होनी चाहिए, उससे हम छानेंगे, क्योंकि अगर आटा के ज़रा सा भी कण हुए ना तो लहसुन हमारा ख़राब हो सकता है। तो इसलिए हमें बिल्कुल साफ़ सुथरी लेनी है छन्नी को। तो ये देखिए जो इसमें बचेगा उसको आप फेंक भी सकते हैं, छिलके छिलके के बचेंगे अगर तो उसको फेंक भी सकते हैं, और अगर नहीं फेंकना चाहते हैं तो आप इसे सब्जी के मसाले में इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए पाउडर हमारा बन करके एकदम तैयार, एकदम बारीक पाउडर मार्केट स्टाइल। तो चलिए अगर आप देख लीजिए इसे हम कैसे इसको रखना है, स्टोर करना है, है।
क्योंकि सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट बात है इसको स्टोर करने के लिए। तो इस तरह से एक कंटेनर ले लेंगे, एयर टाइट कंटेनर, ठीक है। एयर एयर टाइट कंटेनर लेंगे, उसमें हम भर कर रखेंगे। और एक चीज़ का विशेष ध्यान रखना होगा कि इसमें गीली स्पून या फिर गीली कोई चीज़ नहीं रखनी है। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमारा बन कर तैयार है। इसी तरह से हम भर करके रख लेंगे एकदम अच्छे से और गीली चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो अगर हमारी ये रेसिपी आप लोगों को पसंद आई हो तो please like, subscribe and share. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.